हेलो बच्चों, स्वागत है आप सबका इस अमेजिंग एजुकेशनल प्लेटफॉर्म pw पे। मैं स्थाना सर, आपका botany टीचर। आज बेटा टारगेट सीरीज में एक नया चैप्टर उसके बारे में डिस्कस करेंगे, उसका वेटेज क्या है, उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या-क्या हैं। तो आज बेटा जो चैप्टर करने वाले हैं उसका नाम है plant water relation. इस चैप्टर में हमें क्या-क्या करना है पहले वो कर लेते हैं। सबसे पहले ये देखते हैं कि इसका वेटेज कितना है। तो usually you get around 2 to 3 questions, maximum 4 question from this chapter. Normally you get 2 to 3 questions from this chapter, right? So ये वेटेज है इसका। What are the different topics that we are going to cover in this? So हम लोग बात करेंगे डीपीडी पे क्वेश्चन आता है, डिफ्यूजन, ऑस्मोसिस, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, फिर आती है बात टोनिसिटी की, जिसमें हाइपरटोनिक, हाइपोटोनिक और आइसोटोनिक कंडीशन की बात करते हैं। फिर बेटा हम बात करते हैं इस चैप्टर में what is plasmolysis, what is deplasmolysis. फिर हम लोग बात करते हैं वाटर अपटेक की, वाटर कैसे लेता है प्लांट और मिनरल एब्जॉर्प्शन कैसे होता है, concept of water potential, apoplast pathway और symplast, then how exactly the water goes up, ascent of sap, और उससे रिलेटेड बहुत सारी थीरीज जैसे vital theory, root pressure theory, है ना, उसके अलावा vital theory, transpirational pull.
उसके बाद cohesion and adhesion plus transpirational pull. फिर उसके बाद हम लोग बात करेंगे गटेशन क्या है बेटा, ट्रांसपिरेशन क्या है, उसके बाद फूड ट्रांसलोकेशन, और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा mass flow theory. These are the content of this chapter. और बेटा ये प्लांट फिजियोलॉजी का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, मतलब रूट हेयर क्या है, कौन से जोन से रूट हेयर के, अ, स्पेशली वाटर एब्जॉर्ब होता है, रूट के कौन से पार्ट में रूट हेयर, रूट के चार जोन है बेटा, तो कौन से जोन में रूट हेयर मिलता है, और रूट हेयर यूनिसेलुलर है कि मल्टीसेलुलर है, थिन वॉल्ड है कि थिक वॉल्ड है, उसका स्ट्रक्चर कैसा है और पानी कैसे जाता है। तो पानी का अगर लेवल देखोगे तो you can see in the two part. पानी देखो बेटा ऐसे जाएगा, like if you see the boxes, so सबसे पहले आएगा रूट हेयर से, मान लो ये रूट हेयर है, root hair, then you know root hair से जाएगा, रूट हेयर से एपिडर्मिस में जाएगा, दिस इज द एपिडर्मिस, क्योंकि रूट हेयर होता है बेटा वो एक्सटेंशन होता है किसका, एपिडर्मिस का या फिर एपिब्लेमा टेक्निकली बोलते हैं। वहां से पानी जाएगा बेटा कॉर्टेक्स में, कॉर्टेक्स से पानी जाएगा एंडोडर्मिस में, एंडोडर्मिस से वाटर जाएगा पेरिसाइकल में, और पेरिसाइकल से फाइनली वाटर जाएगा जाइलम में। अब इसके दो रूट हो सकते हैं वाटर जाने के, एच टू ओ, इसके जाने के बेटा दो रूट हो सकते हैं, एक रूट होगा अपोप्लास्ट, दूसरा रूट होगा बेटा सिम्प्लास्ट। इस पे क्वेश्चन आता है कि अपोप्लास्ट क्या है, तो apoplast is basically the dead part through which the water goes. यहाँ पे बेटा एक कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है वाटर को, तो water moves very freely till it reaches to the endosperm, जहां पे कैस्पेरियन स्ट्रिप होती है जिससे पानी अंदर नहीं जा सकता, फिर वो सिम्प्लास्टिक रूट रहता है, मतलब एक सेल के अंदर दूसरे सेल थ्रू द प्लाज्मोडेस्मेट आ जाता है, वहां पे उसको रेजिस्टेंस मिलता है। तो most of the water it goes through the apoplastic way.
फिर बात आती है वाटर पोटेंशियल की, डीपीडी की। डीपीडी मतलब एक कंपार्टमेंट है, दूसरे कंपार्टमेंट में वाटर कैसे गया, तो मतलब एक का डीपीडी दूसरे डीपीडी दूसरे के डीपीडी से ज्यादा होगा, तो पानी हमेशा कम डीपीडी से अधिक डीपीडी की तरफ जाएगा। So less DPD to the more DPD, या फिर water will always go from the less negative water potential to the more negative water potential. तो ऐसे वाटर मूव करेगा, है ना। और अब पानी चला गया रूट तक, अब रूट से ऊपर स्टेम में, लीफ में और दूसरे जो हायर पार्ट है उस पर पानी कैसे जाएगा। तो you can see there be two ways like the movement is going to happen. एक मूवमेंट देखो ऐसे हो रहा है पानी का, दूसरा ये वाला, तो इसको बोलते हैं बेटा एसेंट ऑफ सैप, पानी का ऊपर चढ़ना। ये वाटर एब्जॉर्प्शन, यूजुअली वाटर और मिनरल साथ में एब्जॉर्ब होते हैं, ठीक है, लेकिन दोनों का जो एब्जॉर्प्शन का पैटर्न होता है वो इंडिपेंडेंट होता है एक दूसरे से। इस पे भी क्वेश्चंस बन सकते हैं, जो थीरीज हैं उस पे क्वेश्चंस आ सकते हैं। क्वेश्चन बेटा टोनिसिटी पे आ सकता है कि व्हाट इज हाइपोटोनिसिटी, कहाँ पे एक्सोस्मोसिस होगा, कहाँ पे एंडोस्मोसिस होगा, वहां पे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, राइट। कुछ और क्वेश्चन, जैसे कुछ क्वेश्चन I will show you जहां पे तुम्हें एग्जाम में आ सकता है, जैसे कौन सा जोन है रूट हेयर का या कौन सा रीजन है रूट का, है ना, जहां पे वो रूट हेयर्स मिलते हैं, where you get the root hairs. ये क्वेश्चन आ सकता है कि कौन से पार्ट में रूट के जो चार डिफरेंट जोन है, कौन से जोन में रूट हेयर मिलता है। ये सीटी का अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। एक क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि तो नाम देंगे, like if you see in this diagram, ये एक्स क्या है, ये वाई क्या है, ये मान लो वैक्यूल इन्होंने नाम दिया हुआ है, ये सेल मेम्ब्रेन दिया हुआ है, तो एग्जैक्टली एक्स क्या है, वाई क्या है, they can ask that question in the examination, so that you have to know answer this question. ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में वो पूछ सकते हैं। या फिर एक क्वेश्चन ऐसा आ सकता है स्टेटमेंट बेस्ड, उसमें चार अलग-अलग स्टेटमेंट है, कौन सा सही है। जैसे water is in liquid form at the room temperature, water is the best solvent, मतलब ये प्रॉपर्टीज ऑफ द वाटर है ना, कि वाटर ही क्यों, सो वाटर की प्रॉपर्टी पे बेस्ड ये क्वेश्चन है कि उसका पीएच कैसा है और क्या बात जो वाटर को इतना इंपॉर्टेंट सॉल्वेंट बनाती है, क्यों सारे एंजाइम्स वाटर के इंटरफेस पे काम करते हैं, उसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। फिर क्वेश्चन देखो एक और स्टेटमेंट पे आ गया, चेक करना है तुम्हें कौन सा स्टेटमेंट सही है। In the root hair outer layer of the cell wall is compose of pectin और the root hair inner layer of the cell wall is compose of chitin. तो तुम्हें बताना है कि दोनों सही है, एक सही है एक गलत है, कौन सा सही है कौन सा गलत है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं बेटा, हर पे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। जैसे ये रूट हेयर का कलर के ऊपर क्वेश्चन है, वो शॉर्ट लिव्ड है कि लॉन्ग लिव्ड है, ये क्वेश्चन आ सकते हैं। और रिवीजन के पार्ट में मतलब क्या-क्या दूसरे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। होमवर्क भी हम देते हैं कि एग्जैक्टली होमवर्क क्या-क्या तुम्हें इस पार्ट में करने हैं। सो होपफुली इस चैप्टर की एक आउटलाइन दी मैंने, एक वेटेज दिया कि इस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। तो वो अगर तुम फोकस करोगे डिटेल में तो वो पार्ट्स तुम अच्छे से एग्जाम में कर पाओगे। होपफुली you enjoy this. मिलते हैं बेटा नेक्स्ट टारगेट सीरीज में in the next lecture. Thank you very much.